सो गाइस, ये वीडियो की लेंथ 20 मिनट्स इसलिए है क्योंकि गाइस मैंने एक तो इन डिटेल हर एक चीज़ बताई है, सेकंड चीज़ मैंने जो भी मेरे को प्रॉब्लम्स फेस हुई है मैंने उनको कट आउट नहीं कर दिया है, सारी प्रॉब्लम्स आपको दिखाई हैं जो भी मेरे को फेस हुई हैं और उनको मैंने कैसे सॉल्व करा है सब कुछ दिखाया है। गाइस प्रोजेक्ट बनाते बनाते मेरे से एक शॉर्ट सर्किट भी हो गया जिससे क्या जैसे कि आप देख सकते हो ये Node MCU जल गया। सो गाइस मेक श्योर कि आप ऐसी गलती मत करना जो गलती मैंने इस वीडियो में करी है। And guys in the end project एकदम बढ़िया तरीके से काम कर रहा है। Hey Siri, turn the plug on. Hey Siri, turn the plug off. So guys, now let's just quickly get started with the intro and the video. So hey, what's up guys, Harsh and back with the video. So guys, in this video, I'm gonna show you that how you can create a home automation device and use it with your home application, जो कि गाइस आपको आपके आईफोन में मिल जाती है। एंड गाइस ये प्रोजेक्ट बनाने के बाद ये चीज Siri से भी काम करेगी। सो आप Siri को बोलोगे Siri turn off the lights, Siri lights भी आपकी ऑन ऑफ कर देगी। ऑलराइट गाइस, सो इसके लिए आपको बस ये तीन चीजें चाहिए गाइस, एक Node MCU, एक रिले बोर्ड और बस तीन male to female, sorry female to female jumper wire. And guys that is it. इतना कम सामान चाहिए आपको। By the way guys, before beginning let me just quickly tell you, जो भी सॉफ्टवेयर, जो भी चीज, जो भी कोड, जो भी लाइन, जो भी हार्डवेयर, जो कुछ भी आपको चाहिए गाइस, सबके लिंक्स मैं डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर रखे हैं गाइस, आप जाके उनको खोल के देख सकते हो। सो गाइस यहाँ पे आपको पूरा कोड देखने को मिल जाएगा। एंड गाइस अगर आपको ये पूरा कॉम्बो खरीदना है, सो गाइस जैसे कि आप देख सकते हो मैंने यहाँ पे इसके लिंक्स भी मेंशन कर रखे हैं। सो गाइस इसमें बेसिकली क्या होगा, आपको इंडिविजुअल कंपोनेंट्स खरीदने की जरूरत नहीं पड़ेगी। सिंपली आप इनमें से किसी भी एक लिंक पे क्लिक करोगे, जैसे मान लो आपको एक डिवाइस का चाहिए, चार रिले का चाहिए, आठ रिले का चाहिए, तो गाइस आप यहाँ पे क्लिक करोगे एंड गाइस मेरी आप Website पे रीडायरेक्ट हो जाओगे। गाइस यहाँ पे आपको ये सारा का सारा कॉम्बो देखने को मिल जाएगा। And guys cash on delivery भी अवेलेबल है, पेटीएम से पेमेंट भी अवेलेबल है, सब कुछ चीजें अवेलेबल है गाइस, फुल सपोर्ट मिलेगा आपको। सो गाइस इसके अंदर Node MCU, जंपर वायर्स और गाइस आपको रिले देखने को मिल जाएगा। एंड गाइस फ्री शिपिंग आपको देखने को मिल जाएगी। सो गाइस इसमें आपको ये तीनों चीजें मिल जाएंगी एक ही कॉम्बो के अंदर। एंड गाइस सिंपली आप यहाँ से ऐड टू कार्ट करोगे और guys you can check it out. And guys अगर आप मेरी Website पे और भी कॉम्बोज देखोगे तो यहाँ पे आपको आठ चैनल का relay, fingerprint combo, fully four by four, मतलब, मतलब मैंने बहुत सारे कॉम्बोज डाल रखे हैं अपनी Website पे। So guys make sure to go and check it out. Also guys मेरे यूट्यूब चैनल पे आपको Arduino की काफी सारी वीडियोस देखने को मिल जाएंगी। So guys if you want then you can check these videos out too. ओ ये गाना कहाँ से आ गया? सो, गलती से ये ऐड हो रखा है। सो गाइस ये सब चीजों की लिंक्स आपको यहाँ डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, make sure to go and check them out. Anyway guys let's just quickly get started. So guys इसके लिए आपको ऑब्वियसली एक Node MCU चाहिए होगा, एक वन चैनल का, फोर चैनल का, एट चैनल का रिले। आप कोई भी रिले यूज कर सकते हो अपने हिसाब से। फिलहाल के लिए मैं वन चैनल का यूज कर रहा हूँ। एंड गाइस क्योंकि मैं वन चैनल का रिले यूज कर रहा हूँ इसलिए आपको ये छः, सॉरी, तीन female to female jumper wires चाहिए होंगी। गाइस इन चीज़ों को हम साइड में रखते हैं और पहले कोडिंग वाला पार्ट कंप्लीट करते हैं अपना, जो हमें लैपटॉप पे करना है अपने। सो ऑलराइट गाइस सबसे पहले आपको डाउनलोड करनी पड़ेगी ये Arduino IDE application. Guys इसके भी लिंक्स डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। गाइस जैसे कि आप देख सकते हो मैंने अपनी Website पे पेज बना रखा है। अभी ये रेडी नहीं है, ड्राफ्ट स्टेज में है। जब तक ये वीडियो अपलोड होगी तब तक ये पेज भी अपलोड हो जाएगा। सो गाइस यहाँ पे आपको सब चीज़ें देखने को मिल जाएंगी, यहाँ से आप सब चीज़ें डाउनलोड कर सकते हो। सो गाइस सबसे पहले आपको अपनी IDE एप्लीकेशन डाउनलोड करनी पड़ेगी और इसको ओपन करना पड़ेगा। डाउनलोड आप इसको यहाँ से कर सकते हो, सबके लिंक्स डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। एंड गाइस सबसे पहले आपको जाना पड़ेगा फाइल पे, प्रेफरेंसेस पे। सो गाइस मैं एकदम बेसिक से स्टार्ट कर रहा हूँ। मेरे हो सकता है कि आप लोगों के कंप्यूटर में ये चीज़ें ऑलरेडी इंस्टॉल्ड हो, बट गाइस मैं बिल्कुल बेसिक से बता रहा हूँ कि आप इसको कैसे इंस्टॉल कर सकते हो। सो गाइस सबसे पहले जो ये एडिशनल बोर्ड यूआरएल आपको यहाँ पे दिख रहा है, क्योंकि गाइस ऐसा हम इसलिए कर रहे हैं, बाय डिफॉल्ट जो हमारा Node MCU होता है इसका सपोर्ट हमें देखने को नहीं मिलता है हमारे IDE एप्लीकेशन में, तो आपको अलग से इसमें बोर्ड इंस्टॉल करना पड़ता है एक। सो एडिशनल बोर्ड मैनेजर का यूआरएल गाइस यहाँ पे आप ये अगेन मेरी Website से कॉपी पेस्ट कर सकते हो, मैंने यहाँ पे लिख रखा है। आ, ये पूरा यूआरएल कॉपी करके आप यहाँ पर पेस्ट कर दोगे एंड गाइस आप क्लिक कर दोगे ओके पर। गाइस इसके बाद आप जाओगे टूल्स पर, आप क्लिक करोगे मैनेज लाइब्रेरीज पर एंड गाइस आपको दो तीन लाइब्रेरीज ऐड करनी पड़ेंगी। गाइस यहाँ पे आप सर्च करोगे ESP8266। वैसे गाइस ये कंपलसरी नहीं है, बट अगेन गाइस क्योंकि कोडिंग करते हुए ना बहुत सारे एरर्स देखने को मिलते हैं आपको, सो इट्स बेटर कि आप सारी चीज़ें अपनी तरफ से पक्की करके चलो। सो गाइस ये ESP8266 की लाइब्रेरी है एक, और ये वाला जो दिख रहा है आपको एडा फ्रूट वाला वर्जन, ये आपको इंस्टॉल करना पड़ेगा। इसके बाद गाइस आप यहाँ पर सर्च करोगे homekit पर। गाइस मेरे पास ये ऑलरेडी इंस्टॉल्ड है इसलिए मैं इंस्टॉल नहीं कर रहा हूँ। और गाइस ये homekit ESP8266, यहाँ पे गाइस आप कोई भी लेट, लेटेस्ट वर्जन वैसे सेलेक्ट करो, यहाँ पे लेटेस्ट वर्जन इंस्टॉल कर सकते हो। बट गाइस आप कई बार ना ऐसा होता है कि जो homekit वाला यहाँ पर है ना, जो हमें बाय डिफॉल्ट Node MCU दे रहा है, इसमें सारी लाइब्रेरीज देखने को नहीं मिलती हैं। इसलिए गाइस मैंने अपने वाली, इसलिए गाइस यहाँ पे आप मेरी Website पे जाओगे और यहाँ पे लिखा हुआ है link to download HomeKit library. आप चाहो तो इसको गिटहब से डाउनलोड कर सकते हो। अगर आप गिटहब से डाउनलोड नहीं हो रही है तो ये जो मैंने अपनी गूगल ड्राइव बना रखी है, मैंने यहाँ पे भी अपलोड कर रखी है ये, आप यहाँ पे जाके भी इसको डाउनलोड कर सकते हो। गाइस अगर मान लो यहाँ से आपने ये जिप फाइल डाउनलोड करी है तो जिप फाइल को आप इस तरह से इंस्टॉल करोगे। आप, आप स्केच पर जाओगे, स्केच पे क्लिक करोगे इंक्लूड लाइब्रेरी और यहाँ पे क्लिक करोगे add zip library. And guys जहां पर भी आपकी वो लाइब्रेरी सेव होगी वहां पे जाके आप उसको सेलेक्ट कर लोगे। जैसे मान लो मेरी Downloads में, तो जैसे कि आप देख सकते हो गाइस यहाँ पे मेरी जो है ये homekit Node MCU, मैं इसको ओपन करूंगा और ये इंस्टॉल्ड हो जाएगी। अब मेरे केस में लिखा हुआ है कि library name HomeKit ESP8266 already exist, क्योंकि गाइस ऑब्वियसली मैंने पहले से इंस्टॉल कर रखी है। सो गाइस अब आपको बोर्ड इंस्टॉल करना पड़ेगा। बोर्ड पे जाओगे, बोर्ड मैनेजर पे जाओगे एंड गाइस बोर्ड मैनेजर पे जाके यहाँ पे आप सर्च करोगे ESP8266। सो गाइस जैसे कि आप देख सकते हो ये वाला कोई मैंने 3.0.2 वर्जन इंस्टॉल कर रखा है। जैसे कि आप देख सकते हो कितना पुराना वर्जन है, बट ये मेरे लिए सही काम करता है। सो आप कोई भी वर्जन अपने हिसाब से इंस्टॉल कर सकते हो। सो गाइस इसके बाद आपको यहाँ पे टूल्स में बोर्ड में ESP8266 वाले बोर्ड्स देखने को मिलेंगे। इससे पहले आपके केस में सिर्फ ये वाले बोर्ड्स आ रहे होंगे जो डिफॉल्ट एप्लीकेशन में मिलते हैं। इसके बाद गाइस सेलेक्ट कर देना यहाँ पे Node MCU 0.9।
और गाइस अब मेन पार्ट आता है कोडिंग वाला पार्ट। सो गाइस एक तो ना यहाँ पे हम आप एग्जाम्पल्स पे क्लिक करोगे और एग्जाम्पल्स के बाद सबसे नीचे जाओगे या फिर आपके केस में जितने भी आ रहे होंगे ये यहाँ पे homekit ढूंढना है हमें, homekit. सो गाइस जैसे कि आप देख सकते हो homekit E S P eighty two sixty six और गाइस यहाँ पे हम ये स्विच वाला सेलेक्ट करेंगे। सो गाइस ये तीन फाइल खुल जाएंगी जैसे कि आप देख सकते हो। सो गाइस ये जो हमें एग्जाम्पल्स मिलते हैं ये एग्जाम्पल सिर्फ एक स्विच के लिए होते हैं। और गाइस इसमें भी आपको थोड़ी बहुत चीज़ें चेंज करनी पड़ती हैं, जैसे आप, जैसे आपका ये वाईफाई का नाम, यहाँ पे दो तीन चीज़ें और चेंज करनी पड़ती हैं। ये डिफ़ॉल्ट चीज़ें देता है, मतलब काम तो ये भी करेंगी बट ये डिफ़ॉल्ट होंगी, इसमें कोई कस्टमाइजेशन नहीं होंगी। सो, जैसे कि स्विच का नाम, स्विच का मॉडल नंबर, मैन्युफैक्चरर, ये सब आप अपने हिसाब से चेंज कर सकते हो अगर आपको करना है तो। पासवर्ड जैसे हो गया। सो गाइस इसका सोल्यूशन भी मैंने अपनी Website पे दे रखा है। गाइस आप मेरी Website पर जाओगे, यहाँ पे गाइस आपको ये पूरा का पूरा कोड देखने को मिल जाएगा। सो गाइस ये वाला कोड मैंने चार स्विच के लिए लिख रखा है। सो गाइस ये वाला कोड मैंने चार चैनल के लिए लिख रखा है। गाइस सिंपली आप इसको यहाँ से कॉपी पेस्ट कॉपी कर लोगे और गाइस जो पहला वाला कोड होगा वो इस वाले पेज पे डालेंगे हम। माय एक्सेसरीज के लिए गाइस मैंने सेकंड लिख रखा है माय एक्सेसरीज, इसको हमें पूरा कॉपी करना पड़ेगा और डालना पड़ेगा वहां पर। वेट, माय एक्सेसरीज पे। एंड गाइस माय एक्सेसरीज में ये पासवर्ड जो आपको दिख रहा है ये आप अपने हिसाब से चेंज कर सकते हो। इनफैक्ट गाइस आप यहाँ से जो मैंने ये हर्ष वगैरह लिख रखा है, Harsh Sharma सीरियल नंबर, इनको भी अपने हिसाब से डाल सकते हो जो आपको डालना है। आ, उसके बाद गाइस हम वाईफाई इन्फो, ये सबसे मेन पार्ट है क्योंकि यही वाला पार्ट जो है ये आपका Node MCU वाईफाई से कनेक्ट करेगा। सो सर्किट डायग्राम मैंने अभी अपलोड नहीं करा, मैं कर दूंगा बाद में। आ, यहाँ पे जाके हम इसको अपलोड कर देंगे। गाइस यहाँ पे जो ये कांस्टेंट कैरेक्टर है एस एस आई डी, यहाँ पे गाइस आपको अपने वाईफाई का नाम डालना पड़ेगा। जैसे मेरे केस में वो है हर्ष होम। एंड गाइस ध्यान रखना कि कोई भी स्पेलिंग मिस्टेक ना हो, आ, जो कैपिटल लेटर्स हैं वो कैपिटल हो, स्मॉल लेटर्स हैं स्मॉल लेटर्स हो। आ, आपके जो मोबाइल का अगर आप हॉटस्पॉट क्रिएट कर रहे हो वो भी काम करेगा। बट गाइस ध्यान रखना कि आप पासवर्ड में और उसमें कोई दिक्कत ना करो, बास्केटबॉल। बट गाइस ध्यान रखना कि ये पासवर्ड और जो S S I D name है बिल्कुल सेम हो। और गाइस फाइव गीगाहर्ट्ज़ वाले नेटवर्क काम नहीं करते हमारे Node MCU के साथ, ओनली 2.4 गीगाहर्ट्ज़ वाले नेटवर्क काम करेगा। सो गाइस जैसे कि आप देख सकते हो करंटली मैं अपने लैपटॉप पे तो वैसे फाइव जी वाले नेटवर्क पे हूँ, बट गाइस फाइव गीगाहर्ट्ज़ वाला इसके साथ काम नहीं करता, इस पे सिर्फ 2.4 गीगाहर्ट्ज़ ही काम करता है। ऑल्सो गाइस अगेन अगर आपको कोई चीज़ें खरीदनी है गाइस, चाहे आपको प्रोग्राम खरीदना हो या नॉन प्रोग्राम खरीदना हो, गाइस आई हाईली सजेस्ट कि आप ये सब चीज़ें मेरी Website से खरीदो। एक तो गाइस आपको बढ़िया सपोर्ट मिलेगा और गाइस दूसरी मेरी भी ऑब्वियसली हेल्प होगी ताकि मैं ऐसी और वीडियोस बना पाऊँ। So guys again links in the description अगर, अगर, अगर आपको ये खरीदना है तो। सो गाइस आपके केस में क्या हो सकता है, एक स्ट्रे 132 एरर आ सकता है। सो गाइस आप सिंपली यहाँ पे क्लिक करना है link to download Arduino dot sorry I D E dot I N O file. यहाँ से गाइस ये मेरी गूगल ड्राइव पर रीडायरेक्ट कर देगा आपको। और गाइस सिंपली यहाँ से आप ये जिप फाइल डाउनलोड कर लेना। आ, जैसे कि आप देख सकते हो, मैं आपको करके ही दिखा देता हूँ। सो यहाँ से मैंने ये फाइल डाउनलोड करी, ये डाउनलोड हुई, मैंने इसको अनजिप करा, डेस्कटॉप पे अनजिप करता हूँ। तो यहाँ पे मैंने इसको अनजिप करा।
ओके सो गाइस यहाँ से आप सिंपली इस फाइल को ओपन कर देना, ये आपके Arduino IDE में ओपन हो जाएगी। सिर्फ और सिर्फ गाइस आपको अपना, अ, वाईफाई नेम चेंज करना है, बाकी सब चीज़ें इसमें मैंने बिल्कुल फिट कर रखी हैं। सो गाइस इसके बाद आप क्या करोगे, अपनी यूएसबी के थ्रू अपने Node MCU को कनेक्ट करोगे अपने कंप्यूटर के साथ। हाँ गाइस एक और चीज़, हो सकता है कि आपके कंप्यूटर में Node MCU के ड्राइवर्स डाउनलोडेड ना हो। आ, सो ये मैंने अपनी Website पे मेंशन नहीं कर रखा है, बट गाइस मैं कर दूंगा जब तक ये वीडियो अपलोड करूंगा। इतने गाइस आप गूगल पे सर्च कर सकते हो node M C U C H four one zero driver, sorry C H three four zero drivers. And guys ये ड्राइवर्स आप इंस्टॉल कर लेना अगर आपके केस में ये डिटेक्ट नहीं होता है। एंड गाइस इसको चेक करने के लिए आप अपने कंप्यूटर के डिवाइस मैनेजर पे जाओगे और गाइस यहाँ पे आप पोर्ट्स पर क्लिक करोगे। गाइस मेरे केस में बार बार डिस्कनेक्ट इसलिए हो रहा है क्योंकि गाइस ये देखो मेरी यूएसबी की हालत, सो, इसलिए हो रहा है। मैं इसको ध्यान से रखता हूँ एक जगह ताकि मैं इसको बार बार हिलाऊँ ना। ऑल राइट गाइस, तो फिलहाल के लिए कोई पोर्ट्स नहीं आए हैं, मैं दूसरी यूएसबी यूज़ करता हूँ। एंड सो ऑल राइट गाइस, अब मैं इसको अपनी यूएसबी से कनेक्ट करता हूँ। ओके एंड गाइस अब यहाँ पे आपको आपके डिवाइस मैनेजर में एक पोर्ट देखने को मिलेगा। सो गाइस जैसा कि आप देख सकते हो ये है मेरा कॉम सेवन। ये आप ध्यान रखना, ये आपके काम आएगा आगे जाके। सो गाइस सिंपली आप इस वाली फाइल पर अपनी जाओगे, गाइस टूल्स में जाके आपने अपना बोर्ड तो ऑलरेडी Node MCU कर दिया होगा। एंड गाइस होपफुली यहाँ पे पोर्ट भी अपने आप आ गया होगा। अगर नहीं आएगा पोर्ट तो गाइस आप यहाँ पे जाके अपना कॉम सेवन सेलेक्ट कर सकते हो। सो गाइस सिंपली, uh, सब कुछ चीज़ें करने के बाद, ओके, मैंने अपना ये वाईफाई चेंज नहीं कर रखा, मैं इसको चेंज कर देता हूँ फटाफट। And guys that is pretty much it. आप सिंपली क्लिक करोगे अपलोड पर, गाइस ये कंपाइल करेगा स्केच। एंड गाइस इसमें अराउंड बीस तीस सेकंड लगते हैं, कंपाइलेशन में इसमें बहुत टाइम लगता है due to some reason. So guys, अगर मान लो आपको ये आठ चैनल वाला रिले के साथ बनाना है तो गाइस ये कमेंट कर रखा है मैंने पार्ट, इसको आप सिंपली अनकमेंट करोगे। और गाइस यहाँ पे ये जो ये वाली चीज़ें हैं जैसे कि सेटर वन, सेटर टू, सेटर थ्री, सेटर फोर, इसको आप एक्सटेंड कर दोगे सेटर एट तक, पिन स्विचेस को एक्सटेंड कर दोगे एट तक, इस वाले सेटर्स को भी एक्सटेंड कर दोगे एट तक। अगर आपको गाइस आप बेसिकली एट चैनल वाला रिले के साथ यूज करना है, फिलहाल के लिए जो ये कोड है ये फोर चैनल वाले रिले के साथ है। एंड गाइस ये पिन स्विच वन सिक्सटीन फाइव फोर जीरो इसलिए है क्योंकि गाइस ये जी पी आई ओ पिन होती हैं। अगर आपको ये देखना है ना G P I O pin क्या होती हैं, so guys G P I O pin node M C U आप लिखोगे, वेट इसको होने देता हूँ मैं, इमेजेस पे जाता हूँ। तो जैसे कि आप देख सकते हो जैसे ये डी जीरो पिन है, ये हमारी नॉर्मल हमें Node MCU पे देखने को मिलती है digital zero, but guys actually में ये G P I O pin sixteen है। इसीलिए गाइस जो हमारा ये कोड है, आ, यहाँ पे हमने डी जीरो की जगह लिख रखा है डी सिक्सटीन। और गाइस अगली ऐसे ही सेम ये डी वन पिन जो है Node MCU पे देखने को मिलती है हमें, वो G P I O pin five है, इसलिए गाइस यहाँ पे पिन स्विच नंबर टू पे हमने फाइव लिख रखा है। एनीवे गाइस, इसी तरह से आप यहाँ से कोई भी गूगल पे आपको डायग्राम आराम से मिल जाएगा, ये यहाँ से आप सेलेक्ट करके इन सब चीज़ों को लिख सकते हो। एंड गाइस जैसे कि आप देख सकते हो मैं अपना आईफोन सेवन यूज़ कर रहा हूँ, ये तो इतना पुराना आईफोन है, ये वैसे नए आईफोन्स के साथ भी काम करता है। तो ये मैं अपने नए वाले आईफोन से वीडियो रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ, इसलिए मैं इस पर नहीं दिखा सकता ये सेम चीज़। सो गाइस बेसिकली आप ये होम एप्लीकेशन पे जाओगे, आप क्लिक करोगे ऐड एक्सेसरी पर, एंड गाइस आप क्लिक करोगे, आ, आई डोंट, एक सेकेंड गाइस, ये पुराना वाला आईफोन है। सो ऑलराइट गाइस, ये जो मेरा आईफोन 7 है इसमें ना iOS बड़ा पुराना है, iOS 14 है। तो गाइस, आ, इसलिए मैं इस पे सेटअप नहीं करता हूँ, मैं अपने लेटेस्ट आईफोन पे सेटअप करता हूँ जिसमें हमारा लेटेस्ट iOS है। सो गाइस, आ, इसमें आपको बेसिकली सेटअप करने के लिए क्या करना पड़ेगा, आपको अपनी होम एप्लीकेशन पे जाना पड़ेगा। ये आईफोन की बाय डिफॉल्ट एप्लीकेशन मिलती है गाइस। आ, पहले हम क्या करते थे, जब Node MCU सेट करते थे ना तो हम ब्लिंक ऐप को यूज़ करते थे, और गाइस ब्लिंक ऐप में बहुत सारी प्रॉब्लम होती थी, मतलब सब कुछ चीज़ें हमें खुद सेट करनी पड़ती थी। होम एप्लीकेशन में आप सिंपली जाओगे ऐड एक्सेसरी पर, गाइस यहाँ पे आप क्लिक करोगे मोर ऑप्शंस पर, एंड गाइस यहाँ पे आपको दिखाई दे जाएगी आपकी एक्सेसरी अगर वो ऑन होगी तो। So due to some reason मेरे पास अभी तक नहीं आई है। गाइस मेरे पास मेरी एक्सेसरी मेरे मोबाइल में नहीं दिखा रहा है। मैं एक बार चेक करता हूँ कि मैंने वाईफाई का नाम सही लिखा है कि नहीं। N G F basketball, yes. So guys मैं एक बार क्या करता हूँ, इसको डिस्कनेक्ट करता हूँ और दोबारा से कनेक्ट करता हूँ। लेट्स सी कि अब आती है कि नहीं आती है। ओके, uh, okay, मैं एक बार सीरियल मॉनिटर भी चेक कर लेता हूँ अपने इसका। तो गाइस अपने आईडी ऐप में आप यहाँ टॉप लेफ्ट पे, टॉप राइट पे क्लिक करके ये सीरियल मॉनिटर को भी ओपन कर सकते हो। इसमें आपकी सारी चीज़ें दिख जाएंगी कि हाँ भाई क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा। एनीवे गाइस मैं दोबारा जाता हूँ अपने होम पर, क्लिक करता हूँ ऐड एक्सेसरी पर, और गाइस दोबारा से मोर ऑप्शंस पे जाता हूँ। And guys let's just see कि इस बार दिखाता है कि नहीं दिखाता है। So guys due to some reason ये दोबारा नहीं दिखा रहा है। मैं एक बार कोड को फिर से अपलोड कर रहा हूँ अपने Node MCU पर। So I just show you, मैं आपको दिखा देता हूँ। uh, जैसे कि आप देख सकते हो ये कोड अपलोडिंग हो रहा है। मैं दोबारा ट्राई कर रहा है, सेम कोई चेंजेस नहीं करे हैं कोड में, सिंपली इसको अपलोड कर रहा हूँ। ओके, होने देते हैं। सो ऑलराइट गाइस, मैं एक बार और होम पर क्लिक करता हूँ और क्लिक करता हूँ ऐड एक्सेसरीज पर। मैं जाता हूँ मोर ऑप्शन पर। गाइस जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पे मुझे मेरा ये चार्जर दिख गया है। सो गाइस यहाँ पे लिखा है अनसर्टिफाइड एक्सेसरी, मैं क्लिक करूंगा ऐड एनीवे पर। एंड गाइस जो हमारे कोड की सबसे जो my accessory dot C file होगी, आई जस्ट शो यू एक बार, अभी दिखाता हूँ। मैं पासवर्ड एंटर करता हूँ और फिर आपको दिखाता हूँ। सो पासवर्ड है 12312123। सो गाइस मैं क्लिक करूंगा, ओके। सो ये बोल रहा है कनेक्शन लॉस्ट, रिट्राई करने की कोशिश करता हूँ, ऑब्जेक्ट नॉट फाउंड। सो एक बार मैं क्या करता हूँ, इसको दोबारा हटाकर दोबारा डालता हूँ। बाय द वे गाइस जिस कोड की मैं बात कर रहा था वो आपको ये जो माई एक्सेसरी फाइल है इसके लास्ट में आपको देखने को मिल। एंड सो ऑलराइट गाइस, कोई दिक्कत नहीं है, इसको हम दोबारा कर देते हैं। मैं जाता हूँ ऐड एक्सेसरी पर, क्लिक करता हूँ मोर ऑप्शंस पर, एंड गाइस मेरे को मेरा चार्जर दोबारा दिख गया है। ऐड एनीवे 1 2 3 1 2 1 2 3, मैं क्लिक करता हूँ कंटिन्यू पर। गाइस जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पे लिखा हुआ है this may take a few minutes, तो इसको होने देते हैं हम। एंड गाइस इसमें बेसिकली हमें ना कुछ भी कोई स्विच वगैरह सेटअप नहीं करने हैं, सब चीज़ें ऑटोमेटिकली सेटअप मिलेंगी हमें इसमें हमारे होम एप्लीकेशन पर।
ऑलराइट गाइस, सो ये बोल रहा है कि लोकेशन सेलेक्ट करो। ये गाइस मैं बाद में सेलेक्ट कर लूँगा अपने हिसाब से। मैंने क्लिक कर दिया एग्जिट सेटअप पर। एंड गाइस बेसिकली अपना जो चीज़ें हैं वो हो गई हैं गाइस बिल्कुल सही तरीके से। मैं एक बार आपको अपने कंप्यूटर में भी दिखाता हूँ, स्क्रीन रिकॉर्डिंग स्टार्ट करता हूँ। सो गाइस जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पे लिखा आ गया है home kit clients connected one. जैसे गाइस मैं अपनी बेडरूम लाइट्स को ऑन ऑफ करूंगा, जैसे कि आप देख सकते हो गाइस मेरे को मेरे सीरियल मॉनिटर में भी दिखाई दे रहा है और इसका मतलब है गाइस ये सब कुछ चीज़ें सही काम कर रही हैं। चार्जर को भी मैं ऑन ऑफ करूंगा तो गाइस यहाँ पे लिखा आएगा कि हाँ भाई मैं ऑन ऑफ कर रहा हूँ। सो गाइस बेसिकली हमने अपना सेटअप तो पूरा कर लिया है। अब गाइस मैं आपको दिखाता हूँ कि आपको अपना रिले बोर्ड किस तरह से कनेक्ट करना है। गाइस मैं सर्किट डायग्राम के लिंक्स डाल दूंगा डिस्क्रिप्शन में, आप वहां पे जाके उसको कॉपी पेस्ट कर सकते हो। गाइस सर्किट कनेक्ट करना बिल्कुल ईजी है, कोई मुश्किल काम नहीं है। सो गाइस कई बार क्या होता है कि आपको जो आपका ये arduino जो रिले बोर्ड है इसको गाइस आपको 5 वोल्ट्स की सप्लाई देनी होती है। गाइस मेरे केस में वैसे मैंने देखा ये हमारे Node MCU की 3.3 वोल्ट से भी काम कर रहा है, बट गाइस जो ये रिले होते हैं ये 5 वोल्ट्स पे काम करते हैं। एंड गाइस आपको एक 5 वोल्ट्स की सप्लाई खरीदनी पड़ेगी, या फिर गाइस अपनी यूएसबी को आप काट के सोल्डर कर सकते हो जंपर वायर्स को उस पर। बट गाइस फिलहाल के लिए 3.3 वोल्ट्स पे काम कर रहा है। I just show you. So guys circuit diagram के लिंक्स डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे अगर आपको मेरी आवाज़ से समझ नहीं आ रहा है तो। सो गाइस जैसे कि आप देख सकते हो इसमें तीन होती हैं, ये I N, G D, G N D और V C C. So guys I N basically आपके डिजिटल पिन पे जाएगी, ग्राउंड ग्राउंड पे, और वी सी सी 3.3 वोल्ट्स पे। सो गाइस ऑरेंज वायर जाएगी हमारी 3.3 वोल्ट्स पे जो वी सी सी की वायर है, और गाइस ग्राउंड तो ऑब्वियसली हमारे ग्राउंड पर ही जाएगी। So guys I just show you, मैं इनको जोड़ देता हूँ दोनों को। तो जैसे कि आप देख सकते हो गाइस ये 3.3 वोल्ट पे मैंने कनेक्ट कर दिए, 3V पे जो हमारे Node MCU का है, और ग्राउंड पे कनेक्ट कर दिए। और ये जो तीसरी है इसको मैं D0 पे कनेक्ट कर देता हूँ। आ, मैं दोबारा से आपको सजेस्ट करूंगा कि गाइस अपने रिले को पावर करने के लिए आप एक एडिशनल 5 वोल्ट का सोर्स लो। आप इस Node MCU से पावर ना करो गाइस, क्योंकि इससे सही से कभी कभार मतलब बहुत इंस्टेबिलिटी रहती है, पावर सही से नहीं होती है। एंड गाइस अगर मैं आपको दिखाऊं अपने आईफोन से कंट्रोल करके इसको, सो गाइस जैसे कि आप देख सकते हो, गाइस जैसे कि आप देख सकते हो, सो गाइस जैसे कि आप देख सकते हो ये सही तरीके से काम कर रहा है। एंड गाइस ये जो हमें टिक टिक की आवाज़ आ रही है गाइस बेसिकली यही है जो हमें बताती है कि हमारा रिले सही से काम कर रहा है। अगर ये टिक की आवाज़ ना आए तो गाइस मतलब रिले में कोई दिक्कत है। सो गाइस मैंने पर्सनली क्या कर रखा है, मैंने ये सारा सिस्टम इसके अंदर फिट कर रखा है। I just show you. जैसे कि आप देख सकते हो गाइस मैंने ये सारा का सारा सिस्टम इसके अंदर फिट कर रखा है। गाइस इससे बेसिकली क्या हुआ कि मैं जो भी चीज़ इस वाले सॉकेट पे लगाऊंगा वो चाहे कुछ भी हो, वो लाइट हो चाहे कुछ भी हो, लाइट हो, फैन हो, चार्जर हो, वो सब चीज़ ऑटोमेटिकली कंट्रोल हो जाएंगी। सो गाइस जैसे कि आप देख सकते हो ये जो रिले है, इस रिले के कनेक्शन मैंने स्विचेस से कर रखे हैं डायरेक्टली। गाइस मैं इस वाले सर्किट डायग्राम के लिंक्स भी आपको डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा।
और गाइस ये जो arduino रखा हुआ है यहाँ पर, ये गाइस बेसिकली इसको पावर करने के लिए, रिले को पावर करने के लिए गाइस जो अपना ये arduino होता है, arduino हमारा 5 वोल्ट्स केपेबल होता है आउटपुट देने के लिए। और गाइस ये जो हमारे रिले हैं ये 5 वोल्ट पे ही काम करते हैं। सो गाइस इसका भी सर्किट डायग्राम डिस्क्रिप्शन में है, और ये जो हम सिंपल अपना ये वाला सेटअप कर रहे थे इसका भी सर्किट डायग्राम डिस्क्रिप्शन में आपको देखने को मिल जाएगा। दोनों के सर्किट डायग्राम बहुत ही सिंपल है, कोई बड़ी बात नहीं है। अब गाइस मैं आपको इस वाले सेटअप में लाइट लगाकर दिखाता हूँ।
तीन बज गए हैं, तीन घंटे से लगा हुआ हूँ, एक बार तो शॉर्ट सर्किट भी हो गया। ध्यान रखना, केयरफुल रहना इस चीज़ को करते हुए।
And so alright guys, finally आज नेक्स्ट डे हो गया है। एंड गाइस ये सिस्टम बनाने में गाइस बहुत दिक्कतें हुई, शॉर्ट सर्किट हो गया पूरा का पूरा और ये फूक गया। गाइस मेक श्योर आप भी ध्यान रखना, मतलब ऐसी चीज़ें आपके साथ भी हो सकती हैं गाइस, ऐसा नहीं है कि बिल्कुल आसानी से बन जाएगा ये। Make sure to keep these things in mind, सब कुछ आप सेफ्टी के साथ करो। ये देखो गाइस वीडियो पूरी एडिट भी नहीं हुई है और मैं लास्ट पार्ट अब शूट कर रहा हूँ। एनीवे गाइस ये पूरा बॉक्स बन के तैयार हो गया है। इस बॉक्स में बेसिकली गाइस सब चीज़ें अंदर सेट है और बस ये वाली इसको आप मेन सप्लाई में लगाओ इस स्विच को। एंड गाइस यहाँ पर आप कुछ भी लगा दोगे वो ऑटोमेटिकली आपकी होम एप्लीकेशन से कंट्रोल होएगा। So I just show you. फिलहाल के लिए गाइस मैं आपको ये लाइट लगाकर दिखा रहा हूँ। इस लाइट की जगह आप इसमें कुछ भी लगा सकते हो, जो भी आपका मन चाहे। बट गाइस मेक श्योर करना कि वो आपकी रिले कैपेसिटी के बराबर हो। जैसे मेरा जो रिले है वो शायद से 10 एम्प्स तक हैंडल कर सकता है, 10 या 7 एम्प्स तक, तो उससे बड़ी चीज़ ना लगाओ, मतलब छोटी मोटी चीज़ तो आराम से हैंडल कर लेगा। So guys finally I just show you. So guys ये चीज़ मैं Siri के साथ भी कर सकता हूँ। I just show you. Hey Siri, turn plug on. Guys जैसे कि आप देख सकते हो, अब मैं बोलूंगा हे Siri, तो hey Siri turn plug off. And guys जैसे कि आप देख सकते हो ये बहुत अच्छी तरह से काम कर रहा है, पूरा का पूरा सेटअप एकदम बढ़िया तरीके से काम कर रहा है। एंड गाइस क्योंकि इसमें रिले लगा हुआ है तो हम ये फटाफट जैसे ऑन ऑफ ऑन ऑफ करने के लिए हमारे घर पे पहले मना करते थे, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। रिले का काम ही यही है, on off on off within seconds हुए। सो गाइस जैसे कि आप देख सकते हो ये सेटअप बिल्कुल अच्छी तरह से काम कर रहा है। एंड गाइज इस वीडियो को बनाने में तो हद से ज्यादा मेहनत लगी है। So guys it is a humble request that do drop a like, इसको शेयर भी करो। सो बेसिकली गाइज अगर आप यहाँ तक आ गए हो then definitely you will drop a like and comment करके बताओ वीडियो कैसी लगी। I will see you in the next one, till then peace and I am out.